केंदर सरकार्ण को सोसियाल मीडिया गाइडलाइन कुने ही सोसियाल मीडिया ज्यांट वाट्सअप परे मुह कोलीला ट्वीटर गाइडलाइन डे लागू करी बाकू आउतिनी मास महलत मागीची ट्वीटर कईला आईटी नियम लागू जगू बेक्तीर अभिवेक्ती अधिकार उलंगा नेवारा मध्या आसंकार होई छे एती सहित्या कर्मचारिंका सुरक्ष्या कुनेई मध्या प्रस्ण उठाइला ट्वीटर पूर्बरू वाट्साप दिल्ली हाइकोट रे नुआ गाइडलाइन कुनेई चालेंज करीछे वाट्साप परे ट्वीटर केंदर सरकान को सोचल मीडिया गाइडलाइन कुनेई महों खोलीची सोचल मेडिया गाइडलाइन को लागुपाई थिवा डेडलाइन को आउत्तिनी मास बुर्धिकरिवा को टुईटर आभेदन करीजी केंदर रो सोचल गाइडलाइन दो राव यक्तिर बाक सर्जनता भड़े अधिकार उलंगने वोबली टुईटर आसंका प्रकट करीजी टुईटर चिंता प्रकट करीजी सारा दुनियरे कामो करुथिवाद टुईटर पारदर्स्टिता ओलोकों को बाक सोजनता को गुरुत तो दिये बुली टुईटर कहीजी अगर आपको चायना में जाना है तो आपको वहां की गाइडलेंस फालो करनी है आपको अपने फायरवाल को अंदर अपको एंट्री करानी है अधर्वाइस यू कैनाट बी सर्विंग अमेरिका में आपको दुबई में जाना है तो आपकी वाटसेप पोईस नहीं चलेगी पूरे वर्ड में हम जानते हैं कि उस देश का लौ को फालो करना होता है इंडिया में भी अपना एक सिस्टम है उसको फालो करना है और उसको हम किसी चीज के पीछे हम अपने आपको कवर करके उसको हम डिफेंड नहीं कर सकते हैं सुप्रीम कोट के सामने कहा था कि ऐसे मामलों पर देश के सरवोच अदालत को फैसला देना चाहिए तदानुसार सारे मामले हाई कोटों से सुप्रीम कोट में ट्रांसफर हो गए तो जब ऐसा ही मामला इंक्रिप्शन का मामला सुप्रीम कोट के सामने पिंडिंग है तो उ तो काली WhatsApp केंद्र रो सोशल मीडिया गाइडलेंड कु चालेंज करी दिली हाइकोट रो द्वारस्त होई तिला गाइडलेंड लागो हेले व्यक्तिर बाक्सरीन ता उलोंगने वोबली WhatsApp कही तिला ये जो कानून में परिवर्तन आया है जिसमें Information Technology Rules की सरकार ने अमिन्मिन्ट करी है Central Government ने अमिन्मिन्ट करी है इस से Privacy की जो Right है जो Right of Freedom of Speech and Expression है उस पे ठेस पहुंच सकती है यही भय है लोगों में जिससे बहुत से लोग WhatsApp की जो Chats हैं इस तरह के कानून को लागू करने से ऐसे लगता है कि सरकार वेक्तियों के हर कहने पर और कत्ष्णी पर अपनी नज़नी नज़र अकना चाहती है जो अजादी की परंप्रा के विरुद्ध है मैं उमीद करता हूं कि सरकार अपने कदम पर पुनर विचार करेगी I fully agree with the policy of the Central Government, which says, or mandates the WhatsApp, to trace the origin of a message. Many times we have seen that unnecessary derogatory messages about particular persons are being made viral, but the aggrieved person is unable to trace the origin. That's why I fully support the new policy of the Central Government, which says that WhatsApp should trace the origin of a message. . सोशल मीडिया नियंतरण पहिं प्रस्तुत गाइडलाइन कोडा कडी लागू करिवाकू केंदर सरकार तम लगाई छन्ती। सार्शक तड़ा बीजेपी गाइडलाइन लागू करिवा सपक्खेर छेड़ा होई छी। केंदर प्रजुक्ति विद्या मंतिर अविशंक प्रसाथ गही चन्ती। यूजर्सको गोपुनियोत को सम्मान दिया जिवा। यहाथ वराई यूजर्सकोर कोण से प्रकर असुविदाहे बनाही। किन्तु गंभीर मामलारे सोशल मीडिया सोस्था किंदर सरकार को सोज्जो करिवा को पड़िवा। सब अटे गूगल सीओ सुन्दर पीचाई कोही चन्ती। गूगल स्थानियों नियुमा पढ़ान करिवा को प्रतिस्रुती बत्त। किन्तु सिभिल सोसाइटी है को ग्रोथ को उचन्त। ओरीजनेटर की इंफोर्मेशन की जो कंट्रोवर्सी वाट्सअप क्रियेट करना चाहरा है यह 25 परवरी को सरकार ने नोटिफिकेशन जारी किया था कि यह रूल्स आप इंप्लिमेंट करेंगे तीन मेहने में इसके बीच में वाट्सअप ने कोई चर्चा नहीं करी अगर उसे कुछ इंप्लिमेंटेशन के लेवल पर प्रॉबलम है तो उसे सरकार से बात करनी चाहिए लेकिन यह बात सपश्ट है कि सरकार और राइट टू प्रिविसी और फ्रीडम अफ स्पीच को ध्यान में रखते हुए लॉइन और की बात को भी देश के हित में उसको इंप्लिमेंट करेगी क्या प्रधान मंतरी मोडी भूल गए कि राजिय सवा में लेट श्री अरून जेटली ने उटकर यूपिये के ये जो रेगुलेशन आज बनाय जा रहा है उसका पंधर नहीं था वो तो श्री अरून जेटली ने उटकर कहा कि ये ओवर रेगुलेशन है मैं इसकी मुखालि कर रहे हैं क्या पहन रहे हैं यह जो रूुल बनाए गए है यह आंकॉंस्टिउूशनल है और यह भारत को लिजाकर खडा कर देगा चाइना के साथ ये भारत को लिजा कर खड़ा कर देगा, रशिया के साथ ये भारत को लिजा कर खड़ा कर देगा, नौध कोरिया के साथ, जहां पर डेमोक्रिसी नाम की कोई चीज नहीं है। प्सथिर ते झालों टॉटोर्ट लुसरान